सो फाइनली गाइस एप्पल ने iOS 17.1 Beta 1 को रोल आउट कर दिया है डेवलपर्स के लिए। वेल सो बात कर लेते हैं इसमें आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलते हैं। बताना चाहूँगा आपको काफ़ी अमेजिंग से इस अपडेट के बाद फीचर्स देखने को मिलने वाली हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, यदि आप डेवलपर बीटास को यूज़ नहीं करते हैं या फिर पब्लिक बीटास यूज़ करते हैं या फिर स्टेबल के लिए वेट करते हैं तो आप यहाँ पे वीडियो को डेफिनेटली वॉच करें, क्योंकि यदि आप डेवलपर यूज़ नहीं करते हैं तो भी आप इस वीडियो को देख लें। एंड यदि आप यहाँ पे स्टेबल अपडेट का वेट करना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ किस दिन आपको स्टेबल अपडेट्स देखने को मिलेंगे। एंड यदि आप iOS 17 की पब्लिक बीटास यूज़ करते हैं तो भी आप इस वीडियो को एंड तक डेफिनेटली वॉच करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों, इस अपडेट का जो साइज रहने वाला है 5.84 GB। जी हाँ दोस्तों, आप सभी चेक कर सकते हैं इतना हैवी इसका साइज़ होने वाला है, बट आपको इस अपडेट में चेंजेस भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। आप सभी चेक कर सकते हैं iOS beta give you early preview of upcoming app features and technologies, please back up to your iPhone before you install the beta. Actually guys first time मैं देख रहा हूँ कि एप्पल ने इतना ज़्यादा ब्रीफली यहाँ पे बताया हुआ है कि इस अपडेट में आपको ये कुछ देखने को मिलने वाली है, and that's why the size of this update काफ़ी हैवी हो गया है। तो इस अपडेट में आपको वाकई में काफ़ी बड़े बड़े एंड मेजर जो है चेंजेस देखने को मिलेंगे, जो कि मैं आपको बता देता हूँ। बट इस वीडियो को देखने के बाद ही अपना जो है डिसीजन लेना कि मुझे डेवलपर बीटा की तरफ जाना चाहिए या फिर स्टेबल का वेट करना चाहिए या फिर पब्लिक बीटा यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो चलो यहाँ पे हम जान लेते हैं इस अपडेट में भाई हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है। सबसे पहले गाइस यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो iOS 17 में आपको रिंगटोन्स देखने को मिली थी एंड काफ़ी जो अपनी पुरानी वाली प्रीवियस रिंगटोन थी वो रिमूव हो चुकी थी एप्पल की तरफ से, बट अब जो है इस अपडेट के बाद वो दोबारा से यहाँ पे बैक कर दी गई हैं। सारी जो रिंगटोन है वो वापस आ चुकी हैं। तो आप सभी यदि मिस कर रहे थे अपनी प्रीवियस रिंगटोन्स को तो वो अब इस अपडेट के बाद आपको सारी ही रिंगटोन्स देखने को मिल जाएंगी। साथ ही अगर बात करें दोस्तों, जो iOS 17 में आपको रिंगटोन्स मिली थी वो रिमूव कर दी गई हैं। जी हाँ दोस्तों, बस एक दो रिंगटोन्स को रखा गया, बाकी रिमूव कर दी गई हैं। आपको प्रीवियस वाली सारी रिंगटोन्स बैक कर दी गई हैं इस अपडेट में। नेक्स्ट अपडेट की बात करें दोस्तों, यानी कि फीचर्स की बात करें तो मैं आपको यहाँ पे लेके जाता हूँ एंड लास्ट में आपको बताता हूँ कि आपको ये अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पे अगर आप जाते हैं इस अपडेट के फीचर्स के ऊपर तो अब आपको जैसे कि अगर आप म्यूज़िक सुनते हैं तो आप आपको एक जो है यहाँ पे इस तरीके से नोटिफिकेशन में जाएंगे तो यहाँ पे आपको स्टार का सिंबल देखने को मिल जाता है। It means आप ऐड कर सकते हैं म्यूज़िक को द फेवरेट सेक्शन में। जैसे कि आप म्यूज़िक सुन रहे हैं तो उसको आप यहाँ पे ऐड कर देंगे तो वो आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे फेवरेट के फोल्डर में चला जाएगा। फिर आप इजीली इस म्यूज़िक को फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे आप टैप ऑन करेंगे। उसके बाद दोस्तों दूसरी चीज़ बात कर लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट आई है एयर ड्रॉप में। एयर ड्रॉप में दोस्तों आप सभी चेक करेंगे कि अभी जो है मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से जाता हूँ। तो इस अपडेट के बाद गाइस आपको जो है एयर ड्रॉप में न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। अभी तो आप सभी चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे ब्रिंगिंग डिवाइस टुगेदर यही देखने को मिला है, बट इस अपडेट के बाद जो है आपको एक न्यू ऑप्शन ऐड कर दी गई है जो कि है यूज़ सेलुलर डेटा। ये ऑप्शन आपको ऐड कर दी जाएगी। अब इसका यूसेज क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। Continue to send and receive content when WiFi is not available during AirDrop. तो फॉर एग्जांपल अगर आप जो है डिस्टेंस पे चले जाते हैं, आप यदि आपके पास जो है सेलुलर डेटा यानी कि वाईफाई नहीं होता था तो आप सेलुलर डेटा के ऊपर जो है आप ईजिली अपनी फाइल्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इवन आप चाहे जितने मर्जी डिस्टेंस पे चले जाएँ वो फिर भी कैच कर लेगा एंड आपकी जो फाइल है वो ट्रांसफ़र हो जाएगी, क्योंकि अब आप यहाँ पे सेलुलर डेटा को यूज़ करेंगे, जो कि काफ़ी मेजर अपडेट है। मैं कहूँगा कि भाई ये चीज़ वाकई में काम की है। यूज़ सेलुलर डेटा अब ऑप्शन आपको इस अपडेट के बाद मिल जाती है, जो कि सही है। समटाइम हमारे पास वाईफाई अवेलेबल नहीं होता है तो इट्स बेटर कि हम अपने सेलुलर डेटा का ऊपर जो है इसको यूज़ कर पाएंगे एंड काफ़ी डिस्टेंस के ऊपर आप चले जाएंगे, दोनों फ़ोन्स को दूर भी कर देंगे तो भी आपका फाइल यहाँ पे शेयर हो जाएगा। काफ़ी बढ़िया है। अब नेक्स्ट अपडेट यानी कि फीचर की बात कर लेते हैं, वो है कि आपको वॉच ओ एस 10.1 ये जो है आप सपोर्टेबल रहेगी iOS 17.1 के साथ इस नेम ड्रॉप के साथ। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा कि आईफोन्स टू आईफोन्स को हम अगर ऐसे कनेक्ट करते थे इस तरीके से, मैं आपको बता देता हूँ इस तरीके से, तो ये जो है कनेक्ट हो जाते थे। बट अभी जो है ये चीज़ अब आपको वॉच ओ एस 10.1 वो भी आप सपोर्ट करेगी। एयर ड्रॉप जो है इसमें भी आ चुकी है, नेम ड्रॉप जिसको बोलते हैं, 17.1 अपडेट के बाद। ठीक है, तो यदि आप वॉच ओ एस को भी यूज़ कर रहे थे तो अब आपके लिए बेटर रहेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस तरीके से और क्या कुछ देखने को मिलता है। इसमें आपको काफ़ी परफॉर्मेंस हाई मिलेगी और भी काफ़ी सारी चीज़ें इसमें इंप्रूव की गई हैं। बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों ये अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं, तो इसका साइज़ जो है काफ़ी बड़ा होने वाला है साइज़ भी, एंड ये मेजर अपडेट है। तो आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। यदि आपको ये अपडेट शो नहीं करता है इस तरीके से जाते हैं एंड यहाँ पे जाएंगे जनरल्स पे, तो अभी अगर आप यूज़ करना चाहते हैं डेवलपर्स तो भी मैं आपको गाइड कर देता हूँ, क्योंकि मुझे कमेंट आते हैं कि भाई मैं तो यहाँ पे स्टेबल अपडेट का वेट करता हूँ। देखो मैंने भी इसको यूज़ नहीं किया है, इंस्टॉल नहीं किया, क्योंकि फिर भी मैंने आपको फीचर्स बताए हैं। तो इसका अपडेट जो है इस तरीके से जाना बीटास अपडेट पे, यदि आप इसको ऑफ कर देंगे तो आपको कुछ भी शो नहीं करेगा। एंड यदि आप जाते हैं यहाँ पे इस तरीके से iOS 17 की डेवलपर बीटा को सिलेक्ट करेंगे तो आपको ये अपडेट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब ये डिपेंड करता है कि आपको करना है या फिर नहीं। चलो मैं आपको बताता हूँ, आप ये नहीं करें तो आपको जो यहाँ पे iOS 17 की पब्लिक बीटा भी, यदि आप डेवलपर बीटा को ना चुनकर यदि आप यहाँ पे iOS 17 की पब्लिक बीटा जो है यूज़ करते हैं तो आपको ये भी अपडेट देखने को मिलने वाला है। तो अब गाइस यहाँ पे बात कर लेते हैं रिलीज नोट। तो अब ये अपडेट आपको किस दिन देखने को मिलेंगे। यदि बात करें दोस्तों 17.1 Beta 1 जो है आपको आज के दिन देखने को मिली है, तो इसकी जो है बीटा 2 आपको नेक्स्ट वीक देखने को मिल जाएगी। डेवलपर्स के लिए बात कर रहा हूँ। एंड यदि आप यहाँ पे iOS 17 की जो है पब्लिक बीटा यूज़ करते हैं तो ये अपडेट आपको 11 से लेकर 12 अक्टूबर के बीच देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ये अपडेट आपको इतने दिन तक देखने को मिल सकता है, बट इससे पहले भी आ सकता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं यहाँ पे स्टेबल। तो स्टेबल की जो है कंफर्म न्यूज़ अभी तक निकल के नहीं आई है, बट मैं आपको जो है आज शाम तक ये वीडियो बना के बता दूंगा जहाँ तक मुझे डेटा मिलेगा। ये अपडेट आपको जो है पब्लिक के लिए किस दिन देखने को मिलेगा। काफ़ी अमेजिंग से इसमें जो है फीचर्स ऐड किए गए हैं, जो कि मेरे को पहली बार इतना बढ़िया सही लगा। इतने फीचर्स तो हमें जो है iOS 17 के ऊपर भी देखने को नहीं मिले हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.